चलो आज बनाते हैं बिना कोई चटनी का इस्तेमाल किए बिना ही हम बनाएंगे गर्मा गर्म भेल। ये भेल ना बहुत ही फटाफट से बन जाने वाली, हमें इसमें ना अलग से चटनी बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो भेल बनाने में इतना टाइम नहीं लगता है जितना भेल की चटनी बनाने में लगता है, जैसे कि खट्टी मीठी इमली की और तीखी वाली। तो ये भेल ना हमें इसमें अलग से चटनी नहीं बनाना है, बहुत ही फटाफट से बन जाता है। तो कभी-कभी सुबह सुबह में मुझे ना बहुत ही फटाफट वाली Breakfast बनाना रहता है, तो मैं ये वाली भेल बना लेती हूँ। तो मेरे घर पे ना अक्सर मेरी मम्मी बनाती थी ये वाली भेल, जब भी ना एग्ज़ाम रहता था, हम लोग लेट नाइट तक पढ़ते थे, तो ये भेल ना बहुत ही लास्ट मिनट ऑप्शन है कि फटाफट से बनाओ। तो इधर ना मैंने प्याज, टमाटर और मिर्ची और कड़ी पत्ता सबको मैंने काट के अलग से रखा है। एक कढ़ाई में ना पाँच से छः चम्मच तेल ले लो, पाँच से छः चम्मच मूंगफलियाँ हमें फ्राई कर देना है। उसके बाद एक पतीला ले लो, इसके अंदर मैंने छः कप जितना kurmura लिया है। इसको ममरा भी बोलते हैं, kurmura भी बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं मेरे को ज़रूर बताना। और kurmura आपको मार्केट में किधर भी मिल जाएगा, बहुत ही सस्ता मिलता है। ये पूरा पैकेट मैंने बीस रुपए का लिया है करीबन। तो इसके अंदर हमें ना पानी डालना है दो तीन ग्लास। दो मिनट तक हमें kurmura पानी में भिगोना है, उसके बाद हमें निकाल लेना है। ये प्रोसेस करने से ना kurmura में सॉफ्टनेस आ जाएगी, बहुत ही सॉफ्ट बन जाएगी kurmura. उसके बाद एक कढ़ाई ले लो, इसके अंदर चार चम्मच जितना तेल डाल लो। उसके अंदर हमें एक चम्मच जितना जीरा का तड़का लगाना है। गैस का फ्लेम हमें धीमा ही रखना है। उसके बाद हमें आधी चम्मच जितना हींग डालना है। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें वेट करना है। पाँच से छः हरी मिर्च और कड़ी पत्ता जो हमने काट रखा था ना वही डाल देना है। इधर मैंने मिर्ची का क्वांटिटी है थोड़ा ज़्यादा रखा है, अगर आपको कम तीखा पसंद हो तो आप कम डालेगा। उसके अंदर प्याज और टमाटर जो हमने काट रखा था वही डाल देना है। इधर मैंने एक प्याज और एक टमाटर काट रखा था। अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप ये डालना स्किप भी कर सकते हो। अच्छे से मिक्स कर दो। इसके बाद हम डालेंगे आधी चम्मच जितना हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर दो। एक चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर भी डाला है। अभी और कोई भी मसाला नहीं जाएगा। अभी हमें तुरंत ही भिगोया हुआ जो kurmura है वो डाल देना है। तो प्याज और टमाटर डाले था ना, उसको ज़्यादा नहीं पकाना है। अगर ज़्यादा पकाओगे ना तो सब्जी बन जाएगी। तो ऊपर से मैंने नींबू निचोड़ा है, स्वाद अनुसार नमक डाल दो। अगर आपके पास नींबू नहीं है ना तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो। तो मैं भेल ना थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, इसलिए मैंने और एक आधा नींबू निचोड़ा है। बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा नींबू से, तो नींबू निचोड़ना ना भूलेगा। सभी को अच्छे से मिक्स कर दो। ऊपर से ना मैंने namkeen डाला है, आप इसके जगह पे कोई भी namkeen डाल सकते हो। ये जो भेल है ना तुरंत ही पिरसी जाती है गर्मा गर्म, क्योंकि ये भेल ना गर्मा गर्म खाने में ही मज़ा है। तो सुबह का Breakfast ना मैं ऐसे बनाती हूँ कि प्याज, टमाटर, हरी मिर्च मैं अलग से काट के रखती हूँ। जब भी हमें बनाना है ना तो मैं तुरंत ही उसको बना के सर्व करती हूँ। तो ठंडी हो जाने के बाद मैं ये भेल कभी सर्व नहीं करती हूँ, क्योंकि असली मज़ा तो गरम गरम भेल खाने में ही है। तो भेल को मैंने ऊपर से सेव और मूंगफलियाँ और चनाचूर गरम डाल के ही मैंने सर्व किया है। आप इसके जगह पे कोई भी namkeen डाल सकते हो। ये जो भेल है ना, दिखने में इतना टेम्पटिंग है और खाने में भी बहुत ही डिलीशियस और टेम्पटिंग था, एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो अभी एग्ज़ाम आ रही है तो बच्चे लोग ना लेट नाइट तक पढ़ते हैं तो आप अपने बच्चे को ये बना के खिला सकते हो। बच्चे से लेके बड़ों तक ये बेलना किसी को भी ना पसंद आए ऐसा हो ही नहीं सकता है। ऐसे नए नए रेसिपी आइडिया और वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.